अहम खबरों के साथ। तो आरक्षण संशोधन विधेयक दस्तखत के लिए राज्यपाल के पास अटका है और इस मसले पर राज्यपाल Anusuiya Uikey ने INH 24/7 से खास बातचीत की है। देखिए,
विचार की प्रक्रिया राज्य के स्तर पर ही सीमित है या दिल्ली भी आप कोई बातचीत कर रहे हैं? राज्य के लोगों के हित का विषय है, राज्य के संदर्भ में एक बड़ा महत्वपूर्ण विषय बन गया है, तो इसके संदर्भ में माननीय राज्यपाल क्या दिल्ली के भी संपर्क में है? क्या दिल्ली से भी कोई मार्गदर्शन मिल रहा है? क्या राष्ट्रपति के यहाँ से भी कोई संपर्क या वहाँ के विधि विशेषज्ञों से कोई बातचीत कि कैसे रास्ता निकल सकता है, इस दिशा में कोई पहल?
नहीं, इस विषय में मैंने सोचा है कि जो भी दस्तावेज मेरे पास सरकार से आएंगे तो मैंने राष्ट्रपति जी से भी टाइम लिया है। मैं 20 तारीख को मुझे मिला है समय, राष्ट्रपति जी से भी चर्चा भी करूंगी और साथ में मैंने मांगा है जो सेंटर के मतलब माननीय प्रधानमंत्री जी से भी, गृह मंत्री जी से भी, और ये क्योंकि ये बहुत गंभीर विषय है और इसका सीधा-सीधा जल्दी से इसका निराकरण होना चाहिए मेरी दृष्टि में, ताकि आगे, क्योंकि ये जिम्मेदारी मेरी तो केंद्र से, भारत सरकार से है, क्योंकि उनके ही प्रतिनिधि के रूप में मैं हूँ, तो मुझे सारा सवाल जवाब लीगल कोई चीज़ में अगर कर दूं और कोई ऐसी बात हो जाए तो मुझे तो राष्ट्रपति हमारे संरक्षक होते हैं, प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री, ये सारी चीज़ों को हर साल हर महीने हमें रिपोर्ट देनी पड़ती है, प्रदेश की गतिविधि सारी चीज़ें जो भी कुछ होता है तो हर महीने भी रिपोर्ट देती है।
जी। जी। जी।
क्योंकि ये मामला इतना उलझा हुआ है जो अट्ठावन से छिहत्तर हो गया, तो ऐसी परिस्थिति में मैं चाहूँगी कि इन सारे लोगों से मार्गदर्शन लूँ ताकि इसका समाधान कर सकूँ।
जी।
राज्यपाल के सरकार से सवाल पूछे गए हैं। विशेष और बाध्यकारी परिस्थितियों में क्या बाध्य हो सकता है? विशेष परिस्थितियों में संबंधित विवरण क्या है? हाईकोर्ट के फैसले के बाद राज्य के सामने क्या ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हुई जिसके कारण 50% आरक्षण की सीमा में वृद्धि की गई? तो ये 10 सवाल हैं जो राज्यपाल ने राज्य सरकार से पूछे हैं, जवाब तलब किया गया है। सरकार ये बताए कि प्रदेश में एससी एसटी के आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक पिछड़ापन को दूर करने के लिए किसी कमेटी का क्या गठन किया गया? शासन के विधि विधायी कार्य विभाग का अभिमत क्या है? क्या कृपया अभिमत प्रेषित करने का कष्ट करें। राज्यपाल के सचिवालय के सामने प्रस्तुत नहीं की गई, अतः आयोग की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाए। तो क्वांटिफाइबल डेटा आयोग की रिपोर्ट तलब की जाए। वहीं राज्य की सेवाओं में क्यों नहीं चयनित हुए एससी एसटी? बिलासपुर।